नमस्कार दोस्तों, आपके अपने channel Vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं शनि वक्री का। सबको पता है कि 17 जून को शनि वक्री कर रहे हैं और शनि वक्री में आपको कैसा परिणाम देखने को मिल सकता है, क्या-क्या परिवर्तन देखने को मिल सकता है, आपके जीवन में क्या-क्या चेंजेस हो सकता है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सकें। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, आप लोग जानते हैं शनिदेव को न्यायदाता ग्रह भी कहा जाता है। ये कर्म के अनुसार फल प्रदान करते हैं। इनको कर्म कारक ग्रह भी माने जाते हैं। 17 जून 2023 को रात्रि दस बज के अड़तालीस मिनट में शनि वक्री हो जाएंगे और 4 नवंबर 2023 को प्रातःकाल आठ बज के छब्बीस मिनट पर एक बार फिर से मार्गी अवस्था में जाएंगे। चलिए हम बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए शनि वक्री में क्या परिणाम देखने को मिल सकते हैं। शनि दशम और एकादश भाव के स्वामी होकर राशि के एकादश भाव में ही गोचर करेंगे। एलेवेंथ हाउस आय का होता है और शनिदेव का गोचर एलेवेंथ हाउस में सबसे अधिक उपयोगी माना जाता है। शनि गोचर 2023 राशिफल के अनुसार आपको यह वर्ष बहुत कुछ प्रदान करने वाले हैं। बहुत कुछ आपको प्राप्ति होगी, आपकी इनकम बढ़ेगी। आप जो भी काम कर रहे हैं आपकी इनकम बढ़ते जाएंगी। कहीं ना कहीं से आपको इनकमिंग की प्राप्ति होगी, कहीं ना कहीं से आपको ज़्यादा लाभ देखने को मिल सकते हैं। अभी तक आपको जितने भी प्रॉब्लम आए हैं आपके जीवन में, जो भी कष्ट हुए हैं, वो सारा यहाँ ख़त्म होने वाला है। आपने जितनी परिश्रम किया है अपने लाइफ में, जो भी आपको प्रॉब्लम आए हैं, तो शनि वक्री की वजह से आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। जितने भी आपने कठिन मेहनत की है तो उसका आप रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके साथ आपकी जो भी इच्छा थी, जो भी आपका गोल था, जो भी सपना था, वो पूरा होते हुए दिखाई देगा।
आपकी जितनी भी महत्वाकांक्षा थी वो सारी चीज़ें यहाँ पर पूरा होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ आपका जो आत्मविश्वास था वो भी बढ़ जाएगा। आप पूरी एनर्जी के साथ काम करेंगे। प्रेम संबंधों में यह समय बहुत ही अच्छा रहेगा। आप अपने प्रेम संबंध को अच्छे ईमानदारी से निभाएंगे। स्वास्थ्य में जुड़ी जो समस्या थी तो उसमें थोड़ी सावधानी रखनी है, क्योंकि थोड़ा सा आपको स्वास्थ्य से लेकर प्रॉब्लम हो सकती है। इसके साथ ससुराल में किसी काम के लिए आपको पूछ सकते हैं, ससुराल वाले आपको इनवाइट कर सकते हैं। मेष राशि में शनि वक्री होना किसी आशीर्वाद से कम नहीं है। यहाँ पर आपको धन लाभ बहुत ज़्यादा होने वाला है। इसके साथ आप जहाँ भी जिस सेक्टर पर काम करते हैं, कहीं भी आप काम करेंगे, आपको वहाँ पर सफलता की प्राप्ति होगी। इस भाव में वक्री होना इस राशि के जातकों को अच्छा मुनाफा देने का काम करेगा शनिदेव। शनिदेव की कृपा इस समय व्यापार में मुनाफे की स्थिति बहुत ही अच्छी रहेगी। यहाँ पर आपको मित्रों से सहयोग भी मिल सकता है और आप कुछ नया भी कर सकते हैं। बैंकिंग और मशीन से जुड़े काम बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।